प्रिय विद्यार्थियों, अगर आपने कक्षा दस की परीक्षा दी है और नवोदय विद्यालय में कक्षा ग्यारह में रिक्त स्थान पर प्रवेश लेना चाहते हैं तो उसकी वैकेंसी निकल चुकी है। फार्म भरने की अंतिम तारीख इकतीस मई है, परीक्षा की तिथि बाईस जुलाई है। ये पहली बार ऐसा ऑप्शन आया है जिसमें परीक्षा हो रही है। अभी तक ग्यारहवीं क्लास में खाली स्थानों पर जो वैकेंसी होती थी उनके ऊपर मेरिट के आधार पर दिया जाता था एडमिशन। इसके लिए इस वीडियो को लास्ट तक देखें। मेरे चैनल पर अगर आप नए हैं तो इसको सब्सक्राइब करें ताकि सारी जानकारी आपको समय पर मिल जाए। और फर्स्ट और सेकेंड जून को आप अगर इसमें करेक्शन, अगर आप फार्म से कोई भरने में मिस्टेक हो गई है तो आप उसमें करेक्शन कर सकते हैं। अब सबसे पहले देखिए आपको क्या क्या डॉक्यूमेंट्स चाहिए। डॉक्यूमेंट में सबसे पहले आपको अपना फोटोग्राफ चाहिए और आपके सिग्नेचर चाहिए और पेरेंट्स के सिग्नेचर, तीनों चीज़ें आपको चाहिए। फोटोग्राफ, सिग्नेचर और पेरेंट्स के सिग्नेचर तीनों आपको चाहिए। तीनों के अलावा जो जो इन्फॉर्मेशन है, आधार नंबर आपके पास अपडेटेड होना चाहिए, उससे आप इन्फॉर्मेशन जो भी है इसको आप पढ़ लें। और ऑनलाइन आप फार्म भर सकते हैं फ्री ऑफ द कॉस्ट, ये फॉर्म भर सकते हैं। अगर आप चाहें तो ऑनलाइन भर सकते हैं, ई मित्र या पब्लिक सेंटर्स हैं उन पर जाके भर सकते हैं। अब आप नवोदय विद्यालय में एडमिशन क्यों लें उसके बारे में विचार करें तो नवोदय में गुड क्वालिटी एजुकेशन प्रोवाइड की जाती है, को एजुकेशनल school है पर जनरली रूरल एरिया में है और यहाँ सारी की सारी एजुकेशन फ्री है, boarding, lodging, uniform, text book etcetera. और इंडिया में अभी भारत में वर्तमान छः सौ उनचास सिक्स फोर्टी नाइन नवोदय हैं, तो इनके बारे में आप देख सकते हैं कि आपके डिस्ट्रिक्ट में कौन कौन से। अगर आप नवोदय विद्यालय की फैसिलिटीज़ के बारे में जानना चाहते हैं तो एक मेरा ये वीडियो है, why Navodaya Vidyalaya is best in all school, तो इसको आप देख सकते हैं। इसमें सारी फैसिलिटीज़ के बारे में आप जानकारी मिल जाएगी। और जो नवोदय विद्यालय में आपको क्या क्या फैसिलिटीज़ मिलती हैं इसका भी एक वीडियो है, ये आप दोनों देख सकते हैं। और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब ज़रूर करें। एलिजिबिलिटी की बात करें कि कौन कौन इस परीक्षा में फार्म भर सकता है, तो सबसे पहले आती है आपकी डेट ऑफ बर्थ, आपकी जन्म दिनांक एक जून 2006 से 31 जुलाई 2008 के बीच में होने चाहिए। दोनों दिन इसमें शामिल हैं। और इसी साल आप 2022-23 में कक्षा 10 में पढ़े हुए होने चाहिए। अगर पहले आप पास कर चुके हैं तो आप इसके लिए एलिजिबल नहीं हैं। डेट ऑफ बर्थ का क्राइटेरिया सभी के लिए सेम है, चाहे आप OBC, SC, ST, girls किसी भी कैटेगरी में हो, सभी के लिए एक ही है। और टेंथ आप रिकॉग्नाइज बोर्ड से पास होने चाहिए। और ओनली इंडियन नेशनल्स यानी कि दूसरे देश के जो हैं वो इसके लिए एलिजिबल नहीं है। अब पहली बार चूँकि परीक्षा हुई है तो परीक्षा का स्ट्रक्चर काफ़ी महत्वपूर्ण है। इसमें एक पेपर होगा जिसमें आपके पास पाँच सेक्शंस होंगे। पहला सेक्शन आपके पास मेंटल एबिलिटी का होगा, जिसे अपन शॉर्ट में मैट कहते हैं, जो सिक्स क्लास में भी होता है। दूसरा इंग्लिश का होगा, साइंस, सोशल साइंस और मैथमेटिक्स। पाँचों सब्जेक्ट के बीस बीस क्वेश्चन पूछे जाएंगे, टोटल हंड्रेड क्वेश्चन आएंगे और हंड्रेड ही मार्क्स के होंगे। और पर को करने के लिए थर्टी मिनट से आपको लिखा हुआ है approximately two and two hour और थर्टी मिनट्स का पेपर है जो आपको सोल्व करना है। किसी भी में आप ज़्यादा समय लगा सकते हैं।
सारे के सारे पाँचों सेक्शन करने अगर दिव्यांग है तो आपको पचास मिनट एक्स्ट्रा मिलेंगे और पॉजिटिव आंसर या सही आंसर देने पर आपको एक मार्क्स मिलेंगे और इसमें नेगेटिव मार्किंग नहीं होती है, इसका ध्यान रखें। नो नेगेटिव मार्किंग, अतः कोई टेंशन नहीं है, सारे के सारे गोले आपको काले करके आने हैं और इसके नियम में अगर वो चेंज होता है तो आप वेबसाइट को रेगुलरली देखते रहें। पेपर आपको दो भाषाओं में बाईलिंगुअल दिया जाएगा, इंग्लिश और हिंदी। अगर आप रीजनल लैंग्वेज से पढ़े हैं तो थोड़ा सा इसको कॉम्पिटेंसी बेस्ड बने, इंग्लिश हिंदी में से एक भाषा को चूज करें। अब स्ट्रीम सिलेक्शन में क्या होगा, पाँच में आप देखो, पाँच में आपने पेपर दिया है, ये देखिए आपके पास mental ability, English, science, social science, mathematics, इन पाँचों में से मिनिमम आपको सिक्स मार्क्स लाना जरूरी है हर में, जिसमें भी पास होने के लिए मिनिमम आपके पास कितने मार्क्स होने चाहिए, सिक्स मार्क्स। देखो मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स कितने हैं, सिक्स मार्क्स। अब आपको सब्जेक्ट लेने हैं तो मेरिट कैसे बनेगी, जैसे आपको साइंस लेना है, साइंस अगर पीसीए फिजिक्स केमिस्ट्री कंपलसरी है और मैथ्स बायो जो भी आप चूज़ कर सकते हैं, तो एक तो आपके पास मेंटल एबिलिटी, साइंस और मैथमेटिक्स तीनों के देखिए ट्वेंटी ट्वेंटी होंगे तो ट्वेंटी इंटू थ्री कितना हो जाएगा, सिक्सटी मार्क्स। इसके आधार पर आपकी मेरिट बनेगी। अगर आप कॉमर्स लेते हैं तो साइंस की जगह क्या हो जाएगा, सोशल साइंस हो जाएगा, वो तीन सब्जेक्ट के आधार पर आपकी मेरिट बनेगी। और अगर आप ह्यूमैनिटीज़ लेते हैं तो मेंटल एबिलिटी और सोशल साइंस जो भी है आपके पास, और एक सब्जेक्ट दूसरा आपका कोई सा भी लिया जाएगा, इसमें चाहे जिसमें भी आपके हाईएस्ट नंबर होंगे तो ये आपको लिया जाएगा। और ओकेशनल लेते हैं तो दो सब्जेक्ट दूसरे लिए जाएंगे जिसमें आपका हाईएस्ट, तो मेरिट ओवरऑल कितने सब्जेक्ट से बनेगी ध्यान रखिए, थ्री सब्जेक्ट से आपकी मेरिट बनेगी। तो तीन सब्जेक्ट के पेपर को आपको अच्छा करना है जो आपकी चॉइस है, और बाकी मिनिमम मार्क्स सब में लानी है, तो आप ध्यान रखें पेपर अटेम्प्ट करते वक्त का सिक्स मार्क्स सब में आने चाहिए। और आप साइंस अगर ले रहे हैं तो आपका सारा स्ट्रेस किसके ऊपर होना चाहिए, साइंस और मैथ्स के ट्वेंटी ट्वेंटी क्वेश्चन राइट होने चाहिए। फिर समय मिलने पर सोशल साइंस और उनको करें, लेकिन मिनिमम सिक्स मार्क्स कंपलसरी है। इसके अलावा आप देखें कि मिनिमम सिक्स मार्क्स में एट्टीन, जैसे देखिए मिनिमम सिक्स मार्क्स हैं तो तीन सब्जेक्ट में मिला कितने होंगे, एट्टीन, तो एट्टीन से आपका सिलेक्शन नहीं होगा। सिलेक्शन के लिए देखिए आपका क्राइटेरिया क्या है, देखिए ट्वेंटी वन मार्क्स, जनरल और ओबीसी बॉयज़ हैं तो आपके पास कितने मार्क्स होने चाहिए, ट्वेंटी वन, और जनरल ओबीसी गर्ल्स हैं तो आपके पास कितना होगा, ट्वेंटी, और आप एस सी एस टी दिव्यांग है तो आपके पास एटीन मार्क्स मिनिमम होने चाहिए। अब अगर आपकी टाई रहती है तो क्या होगा कि जिनके दो सब्जेक्ट हैं मेंटल एबिलिटी को छोड़ करके उन दो सब्जेक्ट के आधार पर आपका स्कोर किया जाएगा। जैसे आप साइंस ले रहे हैं तो आपका क्या होगा, साइंस और मैथमेटिक्स दोनों के आधार पर होगा, और सोशल साइंस ले रहे हैं तो जो दो सब्जेक्ट हैं उनके आधार पर होगा। फिर भी अगर हैं तो हंड्रेड में से सारे सब्जेक्ट मिला के जिसके हाईएस्ट नंबर है उसको प्रीफर किया जाएगा। फिर भी बराबर है तो गर्ल्स को पहले वरीयता दी जाएगी, फिर भी बराबर है तो जिसकी एज कम है उसको प्राथमिकता दी जाएगी। ये आपका सिलेबस है पूरा का पूरा, पूरा का पूरा टेंथ का सिलेबस है। ये देखिए इंग्लिश का है, ये मेंटल एबिलिटी का सिलेबस आपके पास है, ये सारे सारे पैटर्न आप इनको देख सकते हैं। ये मैथमेटिक्स का सिलेबस है जिसमें ट्वेंटी क्वेश्चंस होंगे। ये देखिए सारे के सारे एम सी क्यू क्वेश्चन है, वन मार्क्स का है और ट्वेंटी क्वेश्चन आएंगे। ये पूरा टेंथ का एन सी ई आर टी का सिलेबस है, आप इसका स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। मैंने सारा सिलेबस आपके पास यहाँ दे रखा है, subject wise science, social science, ये देखिए सोशल साइंस का है, सारा सब्जेक्ट आपके दिया हुआ है, इसका आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं और इसको नोट कर सकते हैं। पूरा टेंथ का सिलेबस है। और अगर मेरे चैनल पर नए हैं तो मैथमेटिक्स की तैयारी के लिए देखिए ट्रायंगल से टॉपिक एक मैंने ये बना रखा है सीरीज़, इसमें सारे के सारे टॉपिक के वीडियोज हैं और उनके एमसीक्यू क्वेश्चंस हैं। अब आते हैं इसके ऊपर कि फार्म कैसे भरा जाए, how to register, कैसे आप फार्म भरेंगे। तो सबसे पहले आपको क्या करना, नवोदय विद्यालय समिति गूगल में लिखना है, कोई ज़्यादा बड़ा काम नहीं है। जैसे ही लिखेंगे फर्स्ट नंबर पर आपके पास आ जाएगा नवोदय विद्यालय समिति। इसके ऊपर जैसे आप क्लिक करेंगे इस तरह का देखिए विंडो आपके पास ओपन होगा। उसमें सेकंड नंबर पर लिखा हुआ देखिए click here to submit online application for class eleven lateral entry selection test 2023 और लास्ट डेट दे रखी है 31st मई। तो इस पर आपको क्लिक करना है। जैसे ही इसको आप क्लिक करेंगे इस तरह का इंटरफेस आपके सामने खुलेगा। ये देखिए इंटरफेस है online application for class eleven. इसको आप स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इस तरह से आपके पास देखिए इसमें पांच पॉइंट्स हैं। Click here for apply registration और प्रिंट रजिस्ट्रेशन फॉर्म, अगर आप रजिस्ट्रेशन नंबर भूल जाते हैं तो उसके लिए है ये, और प्रोस्पेक्टस का नोटिफिकेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसको आप सबसे पहले ओपन करें और इसको पूरा पढ़ें। आप जिस स्टेट में हैं जहाँ से आप फार्म भर रहे हैं वहाँ कौन सी जगह पे साइंस है, कौन सी जगह पे कॉमर्स है, जो सब्जेक्ट आपको लेना है या ह्यूमैनिटीज आपको लेना है। तो फिर उसके बाद आपको इस पर क्लिक करना है, click here to apply registration. जब इस पर आप क्लिक करेंगे और स्क्रॉल डाउन करेंगे तो इस तरह का इंटरफेस आपके सामने ओपन होगा। सबसे पहले देखिए स्टेट आपको सेलेक्ट करना है, ड्रॉप डाउन बॉक्स को सेलेक्ट करेंगे तो स्टेट आपके सारे स्टेट आ जाएंगे। फिर इसको डिस्ट्रिक्ट चूज करेंगे, फिर आपको अपना नाम लिखना है, मोबाइल नंबर लिखना है, बेसिक इन्फॉर्मेशन है। ये आपकी डेट ऑफ बर्थ लिखनी है, ईमेल आईडी लिखनी है, माताजी का नाम लिखना है, पिताजी का नाम लिखना है, आपकी नेशनलिटी इंडियन और इंडियन जो भी कट मार्क्स आपके हैं वो लिखने हैं। सेक्स आपको ड्रॉप डाउन डेस्क से आपको मेल फीमेल ट्रांसजेंडर जो भी है, कैटेगरी आपको general S C S T O B C आपको फिल करना है, pin code number, present address, S T D code, ये सारे आपको फिल करने हैं। और अगर डिसेबिलिटी में ध्यान रखिए, अगर फोर्टी परसेंट से कम है तो आपको नो लिखना, और येस है तभी लिखना और परसेंटेज लिखना। आपको रिलीजन चूज करना है, एनुअल इनकम और आधार नंबर लिखना है। यहाँ तक आपको इन्फॉर्मेशन ईजिली। फिर देखिए सबसे इंपॉर्टेंट आता है क्लास टेंथ डिटेल, ये आपको सोच समझ अच्छी तरह से पढ़नी है। सेलेक्ट इसको ड्रॉप करेंगे, ड्रॉप डाउन बॉक्स से आप सारे स्टेट आ जाएंगे। डिस्ट्रिक्ट से पहले क्या था डिस्ट्रिक्ट आ जाएगा। यहाँ आपको school का नाम लिखना है, जो भी आपकी school है शॉर्ट में लिख सकते हैं, जैसे जी यू जो भी गवर्नमेंट है, सीनियर सेकेंडरी school है, अपर प्राइम जो भी school आपकी। और अब देखिए यहाँ ध्यान रखिए, ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, मान्यता प्राप्त। देखिए इसमें सेलेक्ट करेंगे, दो ऑप्शन आपके पास आएंगे, रिकॉग्नाइज और नॉन रिकॉग्नाइज। जनरली सारी school रिकॉग्नाइज होती है, इसलिए रिकॉग्नाइज पर क्लिक करना है। फिर आपके पास है school लोकेशन, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। इसमें जैसे आपको ड्रॉप डाउन करेंगे तो दो वर्ड आएंगे आपके पास, रूरल और अर्बन। अगर आप रूरल में पढ़ें तो रूरल में पढ़ना, अर्बन में पढ़े तो अर्बन। ध्यान रखें अगर आप एक भी दिन शहर में पढ़ें तो आप अर्बन में आएंगे, रूरल में नहीं पढ़ें आपको एडमिशन टाइम में दिक्कत आएगी। और यहाँ आपके टेंथ के सब्जेक्ट लिखने हैं, जैसे जो भी मैंने पढ़ा है, जैसे इंग्लिश कॉमा हिंदी, जो भी आपके सब्जेक्ट है कॉमा लगाते जाएँ, लिखते जाएँ, लास्ट में डॉट लगाते हैं।
और आपने किस लैंग्वेज से पढ़ा, तो ये देखिए आपके पास दो ऑप्शन है, हिंदी, इंग्लिश और अदर। अगर आप रीजनल लैंग्वेज पढ़े तो अदर में क्लिक करना है, अदरवाइज इंग्लिश हिंदी में से क्लिक करना है। और सेशन दसवीं कक्षा में कब पढ़े, अभी जनरली 2022-23 जिनका रिजल्ट अवेटेड यही है, अप्रैल 2022 से 23। अगर ऐसा कोई school है जो दिसंबर में ख़त्म हो जाता है, दिसंबर रिजल्ट आ जाता है, तो उनके लिए ये क्लिक होगा। फिर ये देखिए सबसे इंपॉर्टेंट पार्ट इसका, आपको स्ट्रीम सेलेक्ट। अब यहाँ इस पर ड्रॉप डाउन पर क्लिक आपको तीन ऑप्शन आएंगे, साइंस, कॉमर्स, ह्यूमैनिटीज और वोकेशनल। अब जैसे आप साइंस अगर आपकी पहली चॉइस है तो यहाँ पर आप क्या लिख देंगे, साइंस। तो जैसे ही आप यहाँ साइंस लिखेंगे इसमें साइंस ऑप्शन हट जाएगा। सेकंड में आप कॉमर्स में जाते हैं, यहाँ आप क्या कर देंगे, कॉमर्स। फिर आपको डिस्ट्रिक्ट चूज़ करने हैं, जो यहाँ ड्रॉप डाउन बॉक्स, जैसे आप साइंस लिखोगे साइंस में जो अवेलेबल डिस्ट्रिक्ट्स होंगे वो आ जाएंगे आपके स्टेट में। तो वो आपको फर्स्ट चॉइस भरनी है, ध्यान रखना चॉइस सोच समझ के भरनी है, फर्स्ट सेकंड थर्ड, वो इसके लिए दोनों के भरनी है। ये बहुत इंपॉर्टेंट पार्ट आपका, इसको आप सोच समझ के भरें और एक बार प्रोस्पेक्टस को पढ़ लें और देख लें कहाँ कहाँ पर है जो आप सब्जेक्ट लेना चाहते हैं, स्ट्रीम अवेलेबल, ये अंडरटेकिंग आप पढ़ें। और आपको अपना फ़ोटो अपलोड करना, जैसे मैंने पहले कहा टेन से हंड्रेड के बी के बीच में आपको अपने सिग्नेचर अपलोड करने हैं और माता या पिता दोनों में से किसी की भी आपको सिग्नेचर अपलोड करने हैं। फिर सेव और प्रीव्यू पर आपको क्लिक करना है। जैसे इस पर क्लिक करेंगे आपके पास पूरा फॉर्म आ जाएगा प्रीव्यू में, और उसको आप देख लें, कोई चेंज करना तो चेंज करें और चेंज नहीं करना है तो उसको आपको सबमिट कर दें, आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आ जाएगा। और मेरे चैनल पर नए हैं तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर करें और keep calm and good luck in your examination. Thank you very much for watching this video. जय हिंद, जय भारत।